कि हम लोग पहुंचे कॉर्परेट अकाउंट में वैलिएशन ऑफ शेयर्स में सब्जेक्ट है कॉर्परेट अकाउंट चप्टर का नाम में वैलिएशन ऑफ शेयर्स यह कुश्चन हीट है आयोधिया लिमिटेड ठीक है बहुत लेंदी जाने वाला यह ग्यांसर चुन करते ह यहां पर आपको बैलेंशीट वर्टिकल फॉर्म में दी हुई है इससे पहले जो मैंने कुश्चन करा है उनमें बैलेंशीट का जो कुश्चन था वह और दिन्टल फॉर्म में था मतलब लाइबिटी इस लैप साइड पे थी एसेट राइट साइड पे यह बैलेंशीट ज अब यहां पर लिखा हुआ है 5,000 इकुडिश्यद ऑफ 100 इच 50 बैडब 30,000 इकुडिश्यद ऑफ 10 इच यहारे एक स्टेप सम्झाओंगा फिलाल मैं सिर्फ रीड कर रहा हुँ थोड़ा लेंदी कुश्चन है यह 10 पर संट पर फेंशे के पिटल दिया हुए रिजर्व सें शुल्स इच नहीं पर देश बैडिश्यद नॉंकर्ट डियप्रेंग मैं टेट्यव अबर्याइंट फ़ाय है यह श्यर्व टेडूत्यक्डिंग यह ठिच यह मैं तो इसनाट स्टर्वए नॉंकर्ट इस्ट्ड्पश्च उनाट इसम्ट्रेंग थेच प्रिण्ट्रै को प स्ट्थिर्ण चैस्टेशंतर लेड़ के शिर्ट ये कैस्टेश्ट थेुलाइब सेट रहुत्र अधिन प्राइब साइब टॉूजन अर्यक्ट साथ चैसे त्राइब सांच अंड ये उंजर्ट थेडिट एल्यक्टेशंड ट्रॉट इसेजिडेंग फ्राइब ट्री लिम्स Find out the intrinsic value and market value of equity shares. मेरे को बीच में बहुत दिल हो रही थी, मैं बहुत सारे नए रूल्स बदाऊं, पर मैंने सुचा कि एक बार पहले पूरा कुशन कम्रीट कर लेते हैं, कुशन कम्रीट हो गए. यहां से रेक्षबू का लोगा अंसर है, और इसके बाद मेरा अंसर है. यह आपको सबसे पहले find करना चाहिए, क्योंकि यह step आपको सब जगा पे खाम आएगा, paid up capital और uncalled capital सब जगा पे आपको खाम आएगा, तो यह step तो सबसे बहले करना ही चाहिए, तो मैं सबसे बहले यह decide करूँगा, calculate भी करूँगा, कि कितने type के equity share है, उन में कितना face value है, कि इतना uncalled है, type A का share है, type B का share है, तो यह सबसे पहले, इसको मैं classification of share capital भी बोलता हूँ, या paid up capital और uncalled capital की calculation, अब दीरे दीरे में excellent करते जाओंगा, यह chapter कैसा है, आपको format बनाने में, हर एक step का format बनाने में बहुत देर लगेगा, पर actual, जब हम solve करने बैठेंगे, actual answer तो बहुत जल्दी solve हो जाएगा, या पहला method होता है, book value method, या intrinsic value method, इसके नाम होते है, book value method, intrinsic value method, net asset method, उसमें 7 steps होते है, तो 7 steps का blank format बनाने में आपको time लगेगा, तो दूसरा method होता है, market value method, उसमें 3 steps होते है, वो blank format बनाने में आपको time लगेगा, फिर तीसरा method होता है, fair value method, उसमें भी एक ही स्टेप होती है उसका भी ब्लैंक फॉर्मेंट पहले से बनाना पड़ेगा तो दीरे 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 सब समझाते जाओंगा बहुत लेंदी जाने वाले द्याल से देखने ठीक है मतब इस कोशन में आप एते बोल सकते हो पूरा चप्टर कबर होगे सुनना अब यहां पे क दो ताइब के पूरिश्या दिए देखो एक यह वाला 5000 इक पूरिश्याद ऑफ फिफ्टी पेड़ अब अगर फिफ्टी पेड़ पेड़ तो बाकि फिफ्टी अंकॉल्ड होगा यह नंबर से याद करो 5000 चेर्स अंडरे इच फिफ्टी पेड़ दूसरा 30,000 इक तो मैंने क्या किया मैंने 5000 वाले का नाम रख दिया टाइप अब नमबर से याद करो 5000 हंड्रेट कि तर्टी दौसन और टैन यहाद अखना कुश्यं में बैलेंशीट में आउटर कॉलम में कुश्यं में बैलेंशीट में जो वैल्यू दी होई होती है वह हमेशा पेड़ लेना है आपको में बैलोग नोड करनो है तो नोड करनी आउटर कॉलम में जो वैल्यू दी हुई हो दिया जब्राइब ऑन से तो 950 पेड़ अगर अगर आप 5000 को मैं अगर prioritize 50 करोगे ना जाएlette चुरू करते हैं यह हमारा अनस्ड़ तो टाइप A में 5000 घ्रीज इस उनकी face value 100 है, 5000 shares है, उनकी face value 100 है, उस उनी 5000 shares पे 50 रुपीज paid up है, 5000 shares of 100 इच, मतलब face value वह 100, paid up है 50, मतलब 5000 shares multiple है 50 रुपीज paid up, अब सीधी बात है 5000 shares पे 100 रुपीज face value है, उसने ते 50 paid up होगा, तो बागी का 50 uncalled होगा, अब हम इन सब को multiply करते हैं, सारे numbers कहीं न कहीं पे हमको काम होगा, it is毕 हमको पाईके काम आएगा, फिर 5000 इन्टो 50 टू लेक 50,000 ये भी हमको आगे चलके काम आएगा ठीक है नंबर ओफ शेर्स भी काम आएगा 5000 ये फेस वैल्यू 100 रुपे भी काम आएगा ये 5 लेक रुपीज भी सब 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 कही न कहीं भी काम आएगा ये टाइप A अब है टाइप B में अगर आपको याद हो तो 30,000 इकुरी शेर्स दे और ये फुली बेड़ेगा 3 लेक मतलब इसमें कोई भी 3 लेक में कोई भी अनकॉल्ड अमाउंट नहीं है तो 30,000 शेर्स ऑफ 10 इट मैं या पर स्टेटमेंट में जाओंगा और मैं या पर लिखूंगा 30,000 शेर्स ऑफ रुपीज टैने अब आप 30,000 मुल्टिप्लाइप टैन करोगे 30,000 मुल्टिप्लाइप टैन तो ओबिएसली 3 लेक आएगा अब 30,000 शेर्स ऑफ 10 इच पूरा का पूरा टैन रुपीज फुली पेड़ब 30,000 ऑफ 10 इच फुली पेड़ब तो हमारा पेड़ब केपिटल आएगा 3 लेक 30,000 इंचु टैन अब सीधी बात दस रुपए की फेस वैल्यू 10 रुपए की फेस वैल्यू उसमेंदे 10 रुपए सारा का सारा पेड़ब तो अनकॉल्ड अमाउंट तो जीरो होगा अनकॉल्ड कर दोंगे और अमांट का टूडल कर दोंगे पर स्यर्का टूट ड़कत दूर्न में ठीच defic्टाउजा इन एक क्ड़िघंड नंबर ओफ शेयस का टूड़ करेंगे और अमांटका टूड़ेन एट् Lub 35,000 55,000 35,000 250,000 यह टोटल भी हमको कहीने कहीन पर काम है अंदर टोटल शेयर थे 35,000 उस पर आंट लाग रुपे टोटल पेड़ेप है 35,000 शेयर पर आंट लाग रुपे फिफ्टी दाउजन स्वरी आंट लाग रुपे फेस वेल्यू है मैंने गलत बोला 35,000 शेयर की टोटल फेस वेल्यू आंट लाग है उस आंट लाग में थे 5,000 पेड़ेप है बागी 2,000 फिफ्टी दाउजन अनपॉल्ड है अभी यहां पर यह नया पॉइंट शुरू करता हूँ जब यह फेस वेल्यू पर शेयर अलग-אलग होता है घंटर्ट लूपी दो टेन रुपीस जब यह फेस वेल्यू पर शेयर अलग-अलग होता है तो पहले मैथव्ट में स्टेप 7B होता है मैंने सिखाए है बहुत बार थेयरी वाले पेजिस में भी कि 7a कब होता है 7b कब होता है मैं एक बार रूल लिखके देदाँ यह रूल आप लोग theory वाले pages में लिखना थोड़ी दिर के बाद यह रूल मैंने पहले भी समझा है पर मैं फिर से एक बार बता देदाँ बहुत इंपोर्ट है कि ये थेरी वाले बेटिसमें लिपना बाद में लिपना सुनते हम रूल यह है कि पहली पॉइट इफ इफ और ये वन टाइब ऑफ इकविल्टी शेयर इस गिमन और दें सब्सक्राइब सेवन a is done अगर एक ही टाइप का इकोले एक जैर दिया हो है step 7 a करते हैं पहले मैतों में last step होता है उसको 7 a — अगर एक ही type का इकोले चैर दिया हो है step 7 a अब अगर एक से ज़ादा टाइप का Leashree आप more than one type if more than one type of equity shares are given and their face values and their face values are same if more than one type of equity shares are given and their face values are different and their face values are different than step 7b is then if more than one type of equity shares are given if more than one type of equity shares are given if more than one type of equity shares are given in this question step one two three four five six seven step one two three four five six seven will be done calculated on the basis of two years of super profit average profit for goodwill ITD step 3a adjustments step 3b simple average or weighted average step 3c specimen of profit अब अब इस्पेसिमेन अफ प्रॉफिट के अंदर ITD format होता है ठीक है मेरा बनावगा नहीं है मैं वीडियो पॉस्ट करके कॉपी पेस्ट कर देनों फिर वीडियो कंटीन्यू करता है तो मैंने ये step 3c का format बना दिया स्पेसिमेन उफ प्रॉफिट इसको बोलते है average profit for goodwill इसका format होता है ITD तो सबसे बहले जो simple average जहांब एटेर average का answer आएगा उसमें ते ITD तीन चीदे माइनस करेंगे I for interest on non-training investment D for taxes D for preferential dividend one year compulsory इसके बाद average profit for goodwill आएगा इसके बाद step 4 super profit super profit का formula होता है average profit for goodwill minus expected profit इसके बाद step 5 goodwill equal to super profit multiply number of years of purchase step 6 capital employed for shares इसमें 4 amount आती है मैंने बता है बहुत बाद तो आपको ये पूरा blank format बनाने में बहुत देव लग जाएगी capital employed for shares उसमें 4 amount होती है capital पहली amount capital employed for goodwill दूसरी amount goodwill की market value जो step 5 में आ जाएगी goodwill की market value जो step 5 का answer होगा step 1 का answer और step 5 का answer दोनों चाहिए non trading investment question में दे आएगा फिर uncalled amount on all types of equity shares यह हमारा step 4 मदब स्टेब 6 यहां पे complete हो जाएगा इसमें 4 amount आती है इसका step 7 book value पर equity share अब यह step 7 जो है जैसे आप step 7 शुरू करोगे तो आपको पहले यह दिखना पड़ेगा कि कितने टाइप के equity shares है उन सबकी face value क्या है तो मैंने आपको पहले starting में बताया कि यहां पे एक से जाधा type के equity share है उनकी face value अलग अलग है तो step 7 B will be done here more than one type of equity share given and their face values are different so step 7 B should be done step 7 B क्या होता है यह जो capital employed for shares यह वाला two types of equity shares in the ratio of in the ratio of equity share capital if fully paid type A or type B का हम ratio निकालेंगे तो हम लोग एक ratio निकालेंगे type A or type B का उसमें number of shares multiplied by face value होगा type A में भी number of shares multiplied by face value type B में भी number of shares multiplied by face value फिर इन दोनों amounts का एक ratio आएगा उस ratio में capital employed for shares जो step 6 का answer था उसको distribute कर देंगे अब यहां पे capital employed दोनों का अलग अलगा जाएगा type A का और type B का मैं solve करके बताऊंगा amounts के दाद तो ज्यादा पता चलेगा पर यह है blank format जो आप पहले से बना लोगा फिर आएगा book value per equity share जो type A का capital employed आया उसको divided by type A का number of shares minus uncalled amount per share of type A उसी तरह थे type B में भी जो type B का capital employed आया उसको divided by type B के number of shares minus uncalled amount per share वो भी type B का तो इस तरीके थे type A और type B का book value per share के साथो steps मैंने बता दिये blank format फिर जो दूसरा method होता है उसको हम लोग बोलते है market value method market value method का दूसरा नाम होता है yield weighted valuation इसमें पहला step होता है average profit per shares TGD average profit for goodwill में क्या होता ITD इसमें होता TGD step 7 step 1A adjustments अगर कुछ profit में correction करना होतो 1B simple average of weighted average according to trend increasing trend to the weighted average step 1C specimen of profit TGD specimen of profit TGD मतब सबसे पहले profit before interest in tax less taxes less amount transfer to journalism less preferential dividend फिर आजाएगा average profit for shares इसके बाद rate of dividend second method का step 2 rate of dividend rate of dividend का formula average profit for shares multiply by 100 upon total paid up capital of all types of shares फिर step 3 market value per equity share equal to formula rate of dividend multiply by paid up value per equity share upon expected rate of return अब क्या मेरे को यह सारे steps याद है सारे formula याद है आपको घर से यह सारे steps यार्द करके जाने है सीधा एक्जाम में जाके लिख देने सारे steps फिर values पूटप करने है और हर एक step के बाद आदा पे छोड़ देने ठीक है formula लिखते जाने तो market value आएगा type A का पहले फिर type B का फिर इसके बाद तीसरा method होता है इस question में नहीं पूछा है पर A की line का होता है इसलिए मैंने लिख दिया fair value का formula होता है book value plus market value upon 2 एक्जाम में यह नहीं पूछा हो तो नहीं solve करने ठीक है fair value of type A मतब first method का answer plus second method का answer divide by 2 book value plus market value upon 2 तो type A का answer और type B का answer यह format आपको पहले ही जाके बना देने ठीक है अब दीरे दीरे शुरू करते हैं एक मदब एजस्मेंट से पहले मैं चारी एज़स्मेंट सॉल करोंगा उसके बाद मैं old balance sheet सॉल करोंगा ठीक है और कोन्सी एज़स्मेंट कोन से स्टेप में आएगी सारे स्टेप का format बिनाके रखा है सुनत जाए the market value of land and building is 4,50,000 यह step 1 में आएगा market value of land and building 4,50,000 पहले method के step 1 यह 4,50,000 capital employed for good will land and building का market value दिया हुआ जब एक बार आपको land and building का market value दिया हुआ है 4,50,000 तो old balance sheet में old balance sheet में land and building का जो यह asset side पे old balance sheet में land and building का यह जो 3,75,000 दिया हुआ asset side पे वो भी cut कर देने का ऐसा बोलने का कि यह हमारे काम कर नहीं है क्योंकि market value दिया है 4,50,000 तो यह 3,75,000 मतलब यह cost price है और यहां पे liability side पे land and building का reputation fund दिया हुआ इन दोनों को सीधा सीधा cut कर देने का क्योंकि एक बार अगर आपको market value दिया है यह land and building की तो land and building का cost price 3,75,000 और land and building का accumulated reputation 37,500 यह दोनों हमारे काम कर नहीं है क्योंकि market value लिग दिया तो इन दोनों को मैंने cut कर दिया land and building हो गया हर adjustment में में मेरको ऐसा लगता है मैं कुद्न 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 नया रूल बताते रहूं सुनना जयान से रूपी 75,000 डिविडेंट इस रिसीवड और शेयर सब सबसीडियरी कंपनी नाव सबसीडियरी कंपनी के जो शेयर सोते हैं वो ट्रेडिंग इंवेश्मेंट होते हैं लिक्क है मैं रूल लिकरत में में आके रूल अब में आपको सद्व होगी खिए से इन 50 on trading investments interest on trading investments or dividend received dividend received on shares of subsidiary company subsidiary company equal to not recorded anywhere accounting accounting की बाशा में बोलते हैं no entry इसको कहीं पे भी कहीं पे भी आपको प्लस भी नहीं करना है माइनस भी नहीं करना है तो कितने स्टेप्स आपके गलत हो जाएंगे तो ध्यान रखना ट्रेडिंग इन्मेश्मेंट का इंट्रस्ट या डिविडेंट कहीं पे भी प्लस माइनस आपको नहीं करने यह थियरी वाले पेजिद में लिखना बाद में आगे फिर आप लोगों को थर्ट एचेश्मिन द मिलको चाहिए बिफोर दिमाग लगाओ यह जो वन लेक फ्वंडी तू दौजन है इसमें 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 यह 40 पसंट इसमें इसमें किया हुए तो इसमें इतना कितना यह मैं लिख देता हूं पहले मेथद के स्टेप 3 में लिखते दों इसमें यह यह लिखा हुआ है फ्रॉफिट आफ्टर डिटिंग इक्स इक्वल टू 1,22,000 profit after deducting tax और अच्छे दे लेखें profit after deducting 60% tax equal to 1,22,000 ठीक है मतब यह जो 1,22,000 हुआ यह 40% हुआ 40% equal to 1,22,000 तो 100% 100% equal to कितना तो यहां पर मैं profit before tax मैं नोट करें तो equal to 1,22,000 multiplied by 100 divided by 40 तो हमारा profit before tax आ जाएगा और मेरको हर question में before tax ही चाहिए होता है तो मैं लेकोंगा equal to 1,22,000 1,22,000 multiplied by 100 divided by 40 यहां पर 40 आएगा 1,22,000 multiplied by 100 divided by 40 यहां तीन लग पांच अदार रुपए 3,500,000 यह profit before tax आ गया यह वीडियो लेक्चर एंड होने वाला है बाकि जितना भी रह गया next वीडियो में मैं continue करें ठीक है मैं scroll भी नहीं कर पाऊंगा यहां पर वीडियो लेक्चर एंड हो जाएगा और next वीडियो में मैं continue करोंगा मैंने दो एज्जस्मन बता दी वान और टू तीन बता दी वाकि मैं नेक्स वीडियो में continue करोंगा सुंते रेया नव